नमस्कार दिश्टिल कक्ष में बीए तिर्थी वर्स इतियास के विद्यार्थियों का स्वागत है जैसा कि आज ही हमने नेता जी सुवास्चन बोस की जैनती मनाई है तो उसी सिलसले में आजादिंद फौज की बात हुई कई बकताओं ने वहाँ अपनी बातचीत की हुई थ तो इस तरह से आजादिंद फौज के जो सेननायक थे सैनिक थे उनके पूपर जब मुकदमा चलाया गया तो संपूर्ण भारत वर्स की जनता ने जो मुकदमों का निर्णे था उनका विरूत किया और देश में चारो औरे आवाज उठने लगी कि लाल के ले को तोड़ दो आजादिंद फौज को छोड़ दो बारती जन्मत के दबाओ के समक्ष बिबस होकर गवर्नर जनरल ने अपने विसेसा अधिकारों का प्रियोग करके और जो बड़े नायक थे उनकी फांसी की सजा को माफ कर दिया इन मुकदमों ने भारत वर्स में तेजी से राष्टी चेतना जागरत करने का कार किया सारे देश में आजादिंद फौज के कारियों की प्रसंसा की गई और इससे प्रिभावित होकर के नौ सेना में जो जल सेना थी बिटिस जल सेना उसमें विद्रो भड़क उठा 18 फर्वरी 1946 इस्वी को मुंबई में नौ सेना ने खुला विद्रो कर बिटिस सम्मान को गहरी चोट पहुचाई यह विद्रो तलबार नामक जहाद से आरंब हुआ था विद्रो के प्रमुक नेता MS खान थे जो बाद में यह दब इस विद्रो को जल्दी 5-7 दिन में दबा लिया गया और 23 फर्वरी 1946 को पटेल ने जिन्ना की साहिता से 9 सेनकों को समर्पन के लिए त्यार कर लिया इस विद्रो के समर्थन में कई स्थानों पर मजदूरों ने भी हर्तालें की अब जहां तक इस विद्रो के ठोस कारणों की चर्चा है तो लगबग RIN के सिगनल प्रिसिक्षन के HMIS तलवार जो जहास था उसके 1100 भारती नावकों ने जिन्ने रेटिंग्स कहा जाता था विद्रो कर दिया था और इनके जो कारण थे उसमें नसलबादी भेदभाव, खराब भोजन, कम बेतन और आजाद इंद फोज पर मुकदमा ये प्रमुक मांगे थी इनकी और आजाद इंद फोज के जो सैनिक थे इनके रिहाई की मांग कर रहे थे नाविक बीसी दत्त ने जो है जहास तलवार की दिवारों पर भारत छोड़ो लिखने का काम किया था और इस आरोप में उन्हें गृपतार किया गया बीसी दत्त को नाविक उन्हें रहा करने की मांग कर रहे थे जो अन इनके नाविक साथी थे सीगरी विद्रोई ये जो था मदरास, कराची और कलकत्ता में भी नावकों में फैल गया विद्रोई में विद्रोईयों ने यूनियन जैक की जगे कॉंग्रेस, मुस्लिम लीग बर कम्निस्ट पार्टी के जंडे लगा दिये विद्रोई नावकों ने मैस खान के नितुत में नौसेना केंद्री हर्ताल समित का गठन किया बंबई, पूना, कलकत्ता, जैसूर तथा अंबाला में रायल इंडियन एर फोर्स के कर्मचारियों ने सहन भूत हर्ताल रखी जबल पूर बा कलकोता में भी सेनकों ने विद्रों में हिस्सा लिया जैसा कि पहले मैंने बताया कि अंत में सरदार पटेल तथा जिन्ना ने नावकों से आस्मर्पन करने के लिए अग्रे किया सरदार पठेल ने नावकों को आसोसन दिया कि उन पर मुगदमा नहीं चलाया जाएगा इस आस्वासन के बाद बिद्रोईयों ने आस्वामुन कर दिया ये दबती थी को लेके मत मतानता रहे कोई 23 फरवरी और कुछ लेकों ने से 25 फरवरी 1946 बताया है तो 1957 के बाद ये पहला उसर था जब भारती सेना ने बिटे सत्ता को खुली चिनोती दियो तो इस तहीके से ये नो सेना विद्रोई जो है आजादी की पूर बेला पर एक ऐसा प्रमुक विद्रोई है जिसके बारे में काफी चर्चा रहती है और जो भारती सतंतरता अधनियम पास करने का काम था उसमें इस विद्रोई के चलते एक तुरण का काम हुआ और कैवनेट मिसन जो 1946 में ही आया वो उसकी घोसना इस दोरान ही लगबग की गई कि भई कैवनेट मिसन आएगा तो इसके बहुत दूर गामी परिडाम रहे कैवनेट मिसन पर अलग से चर्चा की जाएगी तो बिटेन की जो एटली सरकार थी उसने भारत को अपने विशिक स्वराज प्रदान करने के उद्देश से ये कैवनेट मिसन 19 फरवरी 1946 को बेजने की गोशना की और ये मिसन भारती नेताओं से भारती सुतनता के पर बिचार बिनमे करने के लिए यहां आया था इस पर हम बाद में बात करेंगे किन्तु संचेप में इतना वस बता दें कि इस मिसन में भारत मंत्री लॉर्ड पैथिक लॉरेंस सर इस्टेफोर्ड क्रिफ्स और एवी अलेक्जेंडर सामिल थे और मार्च 1946 में मिसन दिल्ली पहुँचा बाद में हम इसकी चर्चा करेंगे तो समासता ये है कि नौसेना विद्रो जो था वो भारत के आदनिक भारत के इत्यास में प्रमुक बिद्रो है जैसा कि मैंने पहले बताया कि 18 से 57 की करांती के बाद ये पहला उसर था जब भारती सेना ने ब्रिटिस सत्ता को सीधे सीधे चुनोती दियो और जो प्रमुक मांगे थी या जो कारण थे वो बहतर भोजन बहतर जीवन भेद भाव का अंत और अजाद इंद फौज के कैदियों की रहाई जैसी इनकी मांगे थी और इनके समर्थन में मजदूरों ने हरताल की और जो येर फोर्स थी उसके सेनकों ने भी सांकेतिक हरताल इनके समर्थन में की हुई थी तो इससे संदर्ब में आपकी मनमेद कोई जिग्यासा या प्रशन है तो आप अबस पूछे दन्यवाद